सनातन को बचाने के लिए तो अब हिंसा का भी सहरा अगर लेना पड़ेगा तो कोई उसमें पीछे नहीं रहेगा और यहां हिंदु मुस्लिमें लड़ाई जगड़ा करवाएंगे दंगा भड़काएंगे उनको क्या है ओंट लेना है नमस्कार आप देख रहे हैं सीनुस भा पर कमेंट कर रहे हैं योगी अधितनात जी ने कहा है कि अगर धर्म से कोई खिलगार करेगा तो फिर इसके लिए हिंसा भी करना पड़े हम करेंगी तो आईगे हम जनता से बात करते हैं क्या सच में हिंदु मुस्लिम या फिर जाती विवाद ये सारी चीजें सत्ता में बन पाइब ज़िए रहा है लेकि इसका कोई मतलब नहीं आज सबको जो है अपने रोजिर्योटी रोजगार से जरूरत है सबको अपना धंदा चाहिए मांगा एप कंट्रोल करना चाहिए अने समय रहे हैं ये जो बड़े-बड़े नेता है इस उप अलुदा सीदा बोल एंकि असले मुद्ध हमारा क्या है इस हुआ इस रोजगारी है ने रोजगार घूम रहे हैं अच्छा मतलब इससे बोलके मुद्ध को दबा देते हैं उसको लजा करके धर्म के याड में जोड़ देते हैं तो ऐसा होना नहीं चाहिए आजमी की हर जगा जो है जरीबी ये मेरी हर च चाहिए विकास करना चाहिए सब को रोजगार मिलना चाहिए महांगाई पर कंट्रोल करना चाहिए इन सम्मुद्धों से हट करके धर्मी कुंद्धा पर ले जाते हैं लोग कोई भी पार्टी हो सब्सक्राइब इससे मतलब नहीं है में मतलब यह है क्या नाम है आपका? डिवेट की दौरान लड़ने लग जा रहे है तो इसमें क्या कहें गा बिल्कुल अपने धर्म को बचाने के लिए अपने अर। पूरा कुछर करच्छा जिसको करते रहे जिसके कारण हम सानातन और हिंदू बड़ते चले गए बांट करके उन लोगों ने राज प्या जिसका आज एक हाम्याजा बुगुत रहें कि हम लोग कहा के नहीं पहुंच गए वो कहां से कहां पहुंच गए तो इसके लिया बया भ मानी मुखमांतरी जी संत महंत हैं और अगर इनको बता रहे हैं आपके दौरा पता चल लाएं कि धर्म के लिए अगर हिंसा भी करनी पड़ेगी तो हम करेंगे तो यह बात सुभा नहीं देता और जनता सुभिकार भी नहीं करेगी कोई उस तरह का व्यक्ति होता है आप संबैधानिक पद पर बैठे आपके वल संत महंत नहीं हैं माननी मुखमंतरी भी हैं वो संबैधानि पद है और उसमें सबसे ज्यादा जो है जनता की सुरच्छा सिच्छा चिकिस्सा स्वास्त यह सबकी जिम्मेदारी आपकी बनती है आप जब यहां रहते हैं और इस पद पर रहते हैं तो आप इस तरह की भासा का प्रियोग नहीं कर सकते अगर आप मठ में हैं तब भी इसा ना करके जो है जनता में एक तरह का संसवप्य पैदा कर रहे हैं कि संत महं तो हमेशा सांत का दूत बंते हैं संत की बात करते हैं और यह जो इस तरह की बात माननी मुखमंतरी जी जो संत महंत की बारी से निकल रहा, तो ये बहुत ही दूरगामी प्रणाम लाएगा, इस तरह की भासा नहीं बोलना चाहिए, और ऑभी इस समय जब देश में तरह तरह की जो है बिसंगतियां चल रही है, तरह तरह का इस तरह से जो है दंगा फसाद चल रहे हैं, तो उसको सा करने के लिए बोलना चाहिए ना कि इस तरह का भासा का परियोग करना चाहिए जितने भी भारतावासी हैं उसमें से कम कुछत बैंहीं के वॉत बचना चाहिए क्या नाम आपका? मेरा नाम अभिशेक दिच्छित हुँ अभिशेक जी नेता दृषे के धर्म पे धर्म पे कमंटबाजी करते हैं उसके बाद कहते हैं मोदी जी कहा रहे हैं कि कटोगे तो बटोगे योगी जी कहते हैं कि अगर धर पे बात आएगी तो इंसा करनी पड़ेगी तो हम करेंगे तो इन सब पर आप क्या बोलेंगे देखे यह लोक तंद्र है इसमें हर इंसान जो है बिलकुर निस्पच्छ है आजाद है उसको आजादी पूरी मिली है तो सबसे पहले तो यह हमार यहां सब सुतंत्र है जो जैसा चाहें जी सकते हैं जो मन है वो कर रहा है किसी पर कोई रोग तो खे नहीं तो यहां के जो राजनेता है उनको चाहिए कि एक साल के लिए बॉर्डर पर लगा के ड्यूटी लगाए उनकी तो उनको समझ में आएगा कि यह सब क्या चीज है आ यहां हिंदु मुस्ली में लड़ाई जगड़ा करवाएंगे दंगा भड़काएंगे उनको क्या है ओंट लेना है बाकी मर्ती जनता है हम लोग हैं बेचारे यहां दस जारोपेम काम कर रहे हैं तो हम लोग कोई प्राव नुक्षब फाइदा है नहीं है और जो नेता बढ़काना यहीं सब करवाते हैं इसलिए सब राजनेतों का यहीं तोटला बना हुआ चला है तो जैसा कि आप सभी ने देखा कि मैंने यहां की जंता से बात करें और उनका कहना है कि जो नेता है वो सिर्फ इसको मुद्दा बनाते हैं वो राजनीती में धर्म को लेकर आत हैं तो ऐसे ही और रियालिटी शेक्स प्रोग्राम्स देखने के लिए बने रही है केमरामन दीपा के साथ मैंक अनक मिश्रा सीन्यूज भारत लखनो